जय हिंद दोस्तों। देखिए, हम लोग पढ़ रहे थे Square Root को निकालना कि Square Root को कैसे फाइंड करेंगे। तो हम ऑलरेडी दो क्लास कर चुके हैं, ये तीसरा पार्ट से। अगर आपने पहला देखेंगे पहले, फिर दूसरा देखेंगे, तब तीसरे पे आएंगे। अगर डायरेक्ट इस पे आ गए हैं तो चुपचाप पहले वाले पे चला जाओ, वरना कुछ समझ में आने वाला नहीं है, खाली आपका देखना समय की बर्बादी होगी। अगर आप पहला और दूसरा देख चुके हैं तो आपको बहुत कुछ क्लियर होने वाला है कि दुनिया भर के तमाम रूल कैसे कैसे Square Root निकालने के, बहुत सारे यूट्यूब पर सर्च मारो, वीडियो की लाइन लग जाएगी, लेकिन चीज़ें समझ में नहीं आएंगी कि हर किसी का नया रूल, और यहाँ पर एक ही कॉन्सेप्ट से सारे कॉन्सेप्ट ध्वस्त, खत्म। ठीक है, अब उसको पढ़ते हैं कैसे, मेरी बात को ध्यान से सुनना कि हमने स्क्वायर अभी तक क्या सीख चुके हैं कि 100 से लेके 125, 200 से लेके 225, 300 से लेके 325, 325 और डॉट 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 900 से लेके 925। इसको हमने फाइंड करना पहली क्लास में देखा कि यहाँ तक, मतलब इस नंबर्स को, ठीक है। फिर दूसरी क्लास में हमने क्या देखा था, दूसरी क्लास में हमने ये देखा था कि 275 से लेके 300 और डॉट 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 875 से लेके 900 या 975 से लेके 1000, इन नंबर को हमने देखा था। आज अब हम इस क्लास में क्या देखने जा रहे हैं, और इसके बाद कंपाइल हो जाएगा टोटल, क्योंकि आपको सारी चीज़ सीख जाओगे, जब सारे स्टेप सीख जाओगे तो एक साथ कोई दिक्कत नहीं होगी फिर तो, लेकिन सीखना अलग-अलग पड़ेगा। अब हम देखने जा रहे हैं 250 से लेके 275 तक, 350 से लेके 375 तक, डॉट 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 850 से लेके 875 तक, ऐसे 900 से कहीं भी चले जाओ, 1250 से लेके 1275 किसी भी नंबर तक जा सकते हैं। तो आपको इस पे कैसे काम करना पड़ेगा, तो सबसे पहले ये चीज़ समझ लीजिए कि जैसे लिखा है नंबर 25, तो इसका स्क्वायर निकालना मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना भी चुका हूं कि अगर किसी भी नंबर के लास्ट में 5 होता है तो उसका स्क्वायर कैसे लिखते हैं। 5 का स्क्वायर कितना आ जाएगा 25, और इस नंबर की अगले नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं, कितना आ जाएगा 625। 35 का जो स्क्वायर होता है, 5 का स्क्वायर 25 होता है और 3 का अगला नंबर क्या होता है 4, 3 का अगला नंबर क्या होता है, तो 3 और 4 की मल्टीप्लाई करेंगे तो 1225। ऐसे अगर हमें 45 का स्क्वायर, इसकी मैं वीडियो बना चुका हूं ऑलरेडी, ठीक है। तो 5 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 25, और 4 का अगला नंबर 5, 4 का अगला नंबर 5, और 4 5 की मल्टीप्लाई 20। अगर हमें ऐसे ही 65 का स्क्वायर बताना है तो 5 का स्क्वायर 25 और 6 का अगला नंबर 7, 7 छंग 42, कोई दिक्कत, ठीक है। ऐसे ही आपको 85 का स्क्वायर बताना है, किसका बताना हो, अगर आपको 85 का स्क्वायर बताना हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। 5 का स्क्वायर और 8 का अगला नंबर 9, 8 नेम 72 25, क्लियर है। आपको ये चीज़ आनी चाहिए, ठीक है। बाकी कॉन्सेप्ट सब पुराने वाले हैं, बाकी कॉन्सेप्ट सब पुराने वाले हैं जो हम ऑलरेडी दो क्लास में कर चुके हैं वो।
अब देखो लगाओ दो सौ बावन पे चलो, बावन तिरपन चलो, ठीक है। जैसे ये नंबर है, ये नंबर लिखा है, हमें पता है लास्ट के टू डिजिट देखना है। लास्ट के टू डिजिट क्या है? जीरो फोर। इसका लेना देना किससे है? दो से। इसका लेना देना, अब नंबर बचता है ये नंबर बचता है 635। क्या ये स्क्वायर 400 से ऊपर है? 400 का होता 1600, अगर 30 के स्क्वायर होता तो होता 900, 900 से नीचे है। अगर 20 का स्क्वायर होता तो 400। ये नंबर 20 से और चार नौ सौ के बीच में आ रहा है, तो आपको इतने में आया कि 20 और 30 क्या 25 के स्क्वायर से ऊपर है कि नीचे है? तो 25 का स्क्वायर क्या होता है? 25 का स्क्वायर, 25 का स्क्वायर, ये 25 का स्क्वायर यानी 625 से ज्यादा है कि कम? अरे ये जो नंबर है देखो, ये 30 का स्क्वायर होता 900, 30 का स्क्वायर होता, मैं फिर से लिख रहा हूं, देखिए हम ऐसी पहला और सेकंड पार्ट देख चुके हैं तब ज़्यादा क्लियर होगा। इस जीरो चार को देख के समझ में क्या आता है? जीरो चार का लेना देना दो से है, बच्चा नंबर 635, तो ये किसके आसपास है? अगर ये 20 का स्क्वायर होता तो किसके आसपास होता? अगर ये 30 का स्क्वायर होता तो क्या होता? तो, तो हम क्वेश्चन कर ही देते, लेकिन प्रॉब्लम यहां पर है ना ये 20 के पास है ना 30 के पास है, तो इसके बीच में कौन आता है? 25। कौन आता है? 25। क्या ये 25 से स्क्वायर से ऊपर है कि नीचे? 25 का स्क्वायर होता है 625, 25 का स्क्वायर होता है 600, और ये जो नंबर है वो 25 के स्क्वायर से ऊपर है, क्योंकि 25 नहीं मानते हम, क्या मानते हैं? 600, 250, कोई बात नहीं, तो पहले 25 ही कर लो। ये जो नंबर है 635, ये 25 के स्क्वायर से ऊपर है कि 25 के स्क्वायर से नीचे है? 25 के स्क्वायर, 25 मतलब 250, 25 क्या होता है? 250, तो 250 में दो ज़्यादा, 250 में क्या जोड़ देंगे? 200, 200। क्या कॉन्सेप्ट चेंज हुए? को कोई फर्क पड़ा? नहीं पड़ा, लेकिन देखना चार बार में प्रैक्टिस कर करके, ठीक है, आगे बढ़ो। बस यहीं पे इसको चेक करते हैं। 16 का लेना देना किससे है? 16 का लेना देना, अगर 16 का लेना देना 4 से है तो जो ये जो नंबर है 645, ये 25 के स्क्वायर से ज़्यादा है। 25 का स्क्वायर क्या होता है और ये है कितना? 645, तो ये 25 के स्क्वायर से ज़्यादा है। 25 मतलब 250, क्योंकि जीरो तो बढ़ जाता है ना, तो 250 में 4 जोड़ेंगे तो दो सौ चौवन। और बढ़ो आगे, लगाओ दो सौ इकसठ बासठ लगा लो, तिरसठ चौंसठ लगा लो। ये नंबर है। इस चवालीस का लेना देना, इस चवालीस का लेना देना, इस चवालीस का लेना देना 12 से, नंबर बच्चा छः सौ छियासी। इस छः सौ छियासी किसके स्क्वायर से आता है? 25 के। 25 का स्क्वायर क्या होता है? 25 का स्क्वायर क्या होता है? और ये नंबर क्या है? क्या ये 25 के स्क्वायर से ज़्यादा है? क्या ये नंबर 25 के स्क्वायर से? अब 25 का स्क्वायर मतलब 250, तो 250 में अगर 12 जोड़ देंगे तो 200, डायरेक्ट 800 पे चलते हैं। कहाँ चलते हैं? आ जाओ, अरे हम रट थोड़ी रहे हैं कि एक रट के बैठे हैं कि कोई एक तरीका, कोई भी सवाल हो हमारे लिए, हमें देखने का तरीका आता है। लास्ट के टू डी देख के क्या देखते हैं, लास्ट डिजिट, लास्ट के टू डिजिट तो देखने आते हैं, बाकी और भी सब कुछ देखना आता है हमें। बस रोको, इस चौसठ का लेना देना, इस चौसठ का लेना देना बचता है पैंसठ अट्ठाईस। अगर ये सत्तर का स्क्वायर होता तो होता उनचास सौ, और ये अस्सी का स्क्वायर होता तो कितना होता चौंसठ सौ होता, तो चौंसठ सौ से ज्यादा है। मेरी बात को ध्यान से सुनो, आठ सौ पच्चीस ऊपर लगाओ तुम क्वेश्चन, आठ सौ पचास से ऊपर, वरना ये आठ सौ आठ का ही आ जाएगा। क्या हुआ, भांग खाली तुमने है, सस्ता नशा मत किया करो। आठ सौ पचास से ऊपर जाना है, सस्ता नशा हानिकारक होता है, समझ में आया? तिरपन चौवन आठ सौ बासठ लगा लो मेरे भाई, नंबर चेंज करके, ठीक है। इस चवालीस का लेना देना किससे, इस चवालीस का लेना देना किससे, बारह से। नंबर बचता है चौहत्तर सौ तीस, नंबर बचता है चौहत्तर सौ तीस। तो मेरी बात को समझो, अगर ये अस्सी का स्क्वायर होता तो कहां तक होता चौंसठ सौ, अगर ये नब्बे का स्क्वायर होता तो क्या होता, ना ये अस्सी के स्क्वायर के समथिंग है और ना ये नब्बे के स्क्वायर के समथिंग है, तो मैं क्या देखूंगा पिचासी के स्क्वायर के समथिंग है। और पिचासी का स्क्वायर जिस संख्या के अंत में पांच होता है उसका स्क्वायर निकलना तो बेहद आसान होता है, उस संख्या का स्क्वायर लिखना तो बेहद आसान होता है। पांच का स्क्वायर पच्चीस और आठ ने बहत्तर, ये यानी कि पिचासी के स्क्वायर से ज्यादा है कि नीचे कम है। पिचासी का जो स्क्वायर होता है बहत्तर पच्चीस होता है, ये नंबर है चौहत्तर तीस, यानी कि पिचासी के स्क्वायर से ज्यादा है। और पिचासी क्या होता है आठ सौ पचास, पिचासी क्या होता है हमारी लैंग्वेज में आठ सौ पचास, और आठ सौ पचास में अगर बारह जोड़ दोगे तो आठ सौ बासठ। और बढ़ो छियानवे वाला देखो, ये ये देखो ये वाला नाइन्टी सिक्स है ना लास्ट में, लास्ट में क्या है, तो इस नाइन्टी सिक्स का लेना देना किससे, इस नाइन्टी सिक्स का जो लेना देना है वो चौदह से है, कोई दिक्कत? नंबर बचता है चौहत्तर चौंसठ, नंबर बचता है चौहत्तर। क्या ये अस्सी का स्क्वायर मतलब चौंसठ सौ के आसपास है? नहीं। क्या ये नब्बे का स्क्वायर इक्यासी सौ के आसपास है? नहीं। तो क्या देखना पड़ेगा इनके बीच का, इनका बीच क्या है पिचासी। क्या ये नंबर पिचासी के स्क्वायर के आसपास है? पिचासी का स्क्वायर होता है बहत्तर पच्चीस, क्या ये बहत्तर पच्चीस से ज्यादा है कम? बहत्तर पच्चीस से ज्यादा है कम? बहत्तर पच्चीस मतलब आठ सौ पचास से ज्यादा है, और आठ सौ पचास से कितना ज्यादा है? चौदह ज्यादा है, तो आठ सौ चौंसठ। कोई दिक्कत नहीं है। लगाओ नौ सौ पचास से ऊपर चलते हैं, सही है। कोई भी नंबर हो डरने वाले नहीं है, तरीका आना चाहिए, समझ में आया? डरते वो हैं जो छोटे नंबर के साथ खेलते हैं, हम लोग बड़े नंबर के साथ खेलते हैं।
इसको देखो 69 लास्ट में क्या है? अगर लास्ट में 69 है तो इसका लेना देना, अगर लास्ट में 69 है तो इसका लेना देना, नंबर बचता है बानवे तिहत्तर। क्या ये नंबर 80 के स्क्वायर से ऊपर है? 80 का स्क्वायर क्या होता है? चौंसठ सौ, भाई इससे तो ऊपर है। क्या ये 90 के स्क्वायर के आसपास है? 90 का स्क्वायर इक्यासी, इक्यासी से ऊपर है। तो ये पिचानवे का स्क्वायर क्या होता है? नब्बे पच्चीस, पिचानवे का स्क्वायर, क्या ये नब्बे पच्चीस से भी ज़्यादा है? क्या ये जो नंबर बानवे तिहत्तर नब्बे पच्चीस से भी ज़्यादा है? तो इसका मतलब ये पिचानवे मतलब 950 से ज़्यादा है, और 950 में 13 जोड़ दोगे तो नौ सौ तिरसठ, 950 में 13 जोड़ दोगे तो नौ सौ तिरसठ। क्या चीज़ें आपको क्लियर हो रही हैं? क्या चीज़ें आपको क्लियर हो रही हैं या नहीं हो रही हैं? हो रही हैं। और आगे बढ़े, बढ़ो। इस छप्पन को देखो, इस छप्पन का लेना देना, इस छप्पन का लेना देना सोलह से है, इस छप्पन का लेना देना सोलह से, तो इनका तो रोल खत्म। इनने क्या दिया? सिर्फ सोलह, बचता है तिरानवे सौ इकतीस। क्या ये पिचानवे के स्क्वायर से ऊपर है? क्योंकि पिचानवे का स्क्वायर क्या होता है? नब्बे पच्चीस, तो पिचानवे मतलब साढ़े नौ सौ, नौ सौ पचास और सोलह नौ सौ छह। चलो सात सौ पचास पे चलते हैं, है ना, सात सौ पचास पे। बस चौसठ का लेना देना, चौसठ का लेना देना आठ से है। बचा नंबर ये, बचा नंबर ये, चौसठ का लेना देना तो खत्म हो गया ना इसका रोल। बचा नंबर ये सत्तावन सौ पैंतालीस, सत्तावन सौ पैंतालीस। क्या ये अस्सी के स्क्वायर से ऊपर है? अस्सी का स्क्वायर तो चौंसठ होता है और सत्तर का स्क्वायर उनचास सौ होता है। ना ये उनचास सौ के नज़दीक है और ना ये चौंसठ सौ के नज़दीक है, तो हम क्या चेक करेंगे? पिचहत्तर। क्या चेक करेंगे? पिचहत्तर। और पिचहत्तर का स्क्वायर होता है छप्पन पच्चीस। पिचहत्तर का स्क्वायर क्या होता है? अरे जिस संख्या के अंत में पांच होता है उसका स्क्वायर लिखना तो बेहद आसान होता है। पांच का स्क्वायर पच्चीस, सात का अगला नंबर आठ, सात अट्ठे छप्पन। ये जो नंबर है वो पिचहत्तर के स्क्वायर से ज्यादा है, मतलब साढ़े सात सौ के स्क्वायर से ज्यादा है, और साढ़े सात सौ से स्क्वायर से कितना ज्यादा है? आठ ज्यादा है, मतलब सात सौ अट्ठावन, सात सौ। चलो तीन सौ पे चलते हैं, सही है? कहाँ चलते हैं? तीन सौ पे। इस नंबर को देखो, छप्पन को देखो, छप्पन का लेना देना, छप्पन का लेना देना सोलह से है, छप्पन का लेना देना बचता है नंबर तेरह सौ उनतालीस। क्या ये बीस के स्क्वायर से ऊपर है? चार सौ से ना। क्या ये नौ सौ के तीस के स्क्वायर से ऊपर है? अरे तीस का स्क्वायर क्या होता है? क्या नौ सौ के नजदीक है? क्या चालीस का स्क्वायर क्या होता है? सोलह सौ। चालीस का स्क्वायर क्या होता है? क्या ये चालीस के स्क्वायर के नजदीक है? नहीं है, तो इनके बीच में क्या देखेंगे? पैंतीस। क्या ये पैंतीस का स्क्वायर होता है बारह पच्चीस? पच्चीस का, पैंतीस का स्क्वायर क्या होता है? क्या ये बारह पच्चीस से ज्यादा है कम?
बारह पच्चीस मतलब पैंतीस का स्क्वायर, तो पैंतीस क्या होता है तीन सौ पचास, तीन सौ पचास में अगर सोलह जोड़ देंगे तो तीन सौ छियासठ। क्लियर हुआ? क्या इस पे काम करेंगे? तीन पार्ट्स हो गए, लास्ट पार्ट बचा है, समझ में आ रहा है? तो आप इन तीन पार्ट्स पे काम करेंगे, प्रैक्टिस मारेंगे खुद, और इसी पीडीएफ पे चाहे पीडीएफ नेट से डाउनलोड कर लेना, चाहे आप टेलीग्राम पे जाकर ले लेना। टेलीग्राम पे दुनिया भर की तमाम पीडीएफ पड़ी हुई है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कोई दिक्कत होने वाली आपको नहीं है। समझ में आ पा रहा है नहीं आ पा रहा है? ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ाई करने में व्यस्त रहिए।